नए साल की आप सभी दर्शकों को हार्दिक शुभकामनाएं। धनु राशि वालों, साल 2024 क्या कुछ बड़ा बदलाव लेकर आएगा, चलिए जानते हैं विस्तार से। वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। धनु राशि के स्वामी हैं देवगुरु बृहस्पति और वर्ष की शुरुआत में आपके पंचम भाव में रहेंगे। मंगल मेष में है, नवम भाव में, और एकादश भाव प्रथम भाव पर दृष्टि डालेंगे। आपके जीवन में सही निर्णय लेने की जो क्षमता है यहाँ से लेनी शुरू होगी। वैसे तो आपका दिमाग बेहतर कार्य करेगा, खासकर बच्चों की तरफ से कोई अच्छे समाचार इस साल जरूर मिलेगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले प्रेम जीवन से। देखिए, आपके लिए शुरुआत अच्छी है क्योंकि पांचवें घर में देवगुरु बैठे हैं, संतुलन देंगे प्रेम जीवन में। हालांकि मंगल और सूर्य आपके राशि में हैं, इसलिए क्रोध को बढ़ाएंगे, इससे रिश्तों में तनाव बढ़ेगा, आपको ध्यान रखना है। हालांकि फरवरी का जो अंतिम सप्ताह है और मार्च पूरा, ये वक्त अप्रैल तक बहुत अच्छा है। बुध शुक्र की कृपा भी बरसेगी, जिससे प्रेम जीवन अनुकूल होगा। अब आप पंचम भाव में शनिदेव की दृष्टि है तो प्रेम जीवन में थोड़ी बहुत बाधाएं आ सकती है। हालांकि देवगुरु बृहस्पति पंचम भाव में मजबूत है, बहुत हद तक वो आपकी रक्षा करते नजर आएंगे। तो 1 जून से 12 जुलाई की जो वक्त है प्रेम जीवन में थोड़ा सा आपको संभल के रहना है या फिर ज़्यादा प्रयास करना है रिश्तों को बेहतर बनाने के लिए। अगर हम जो लोग जॉब करते हैं, धनु वालों की बात करें, थोड़े बहुत उतार चढ़ाव हैं, लेकिन दसम घर में केतु है तो नौकरी में हल्की फुल्की असुविधा या कार्यों से ध्यान भटकता हुआ महसूस होगा। तो आप अपनी क्षमताओं के अनुसार कार्य करें और थोड़ा सावधान रहिएगा। अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, ये 5 महीना आपको नौकरी के मामलों में थोड़ी निराशा है या किसी भी तरह का कोई चीज़ से बचें। हो सकता है इस पीरियड में आपको दूसरी नौकरी मिल जाए, आप वहाँ ज्वाइन करें। तो अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, इन 5 महीने के अंदर एक अच्छी जॉब मिलने की भी संभावना बढ़ी हुई है। हालांकि सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर ये वक्त बढ़िया रहेगा, अचानक से प्रमोशन के योग बनेंगे। अब देखिए, इस समय आपको बस बेस्ट देना है और नवंबर दिसंबर का महीना एवरेज रहेगा। जो विद्यार्थी हैं, क्योंकि बृहस्पति देव खुद ही पंचम भाव में बैठे हैं, और राहु आपके चौथे घर को प्रभावित कर रहे हैं। आपकी बुद्धि तो बहुत तेज रहेगी, आप आसानी से चीज़ों को सीखेंगे और आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे, यानी इन प्रयासों से शिक्षा में बेहतर परिणाम भी मिलेगा। लेकिन पंचम भाव पर शनिदेव की दृष्टि है तो थोड़ी बहुत परेशानियां, रुकावटें हो सकती है पढ़ाई में हो, इसलिए गायत्री मंत्र पढ़िए और पढ़ाई पर फोकस बनाए रखें। एक मई देवगुरु बृहस्पति जैसे ही आपके छठे भाव में आएंगे, मंगल आपके पंचम भाव में आएंगे, तो आप विद्यार्थी पढ़ाई पर बहुत उत्साह के साथ ध्यान देंगे और यहाँ से समय अच्छा है। लेकिन अगस्त, सितंबर, अक्टूबर ये तीन महीना आपको पढ़ाई में खूब मेहनत करनी होगी, क्योंकि ये समय थोड़ा सा मन को भटकाने वाला होगा। खासकर जो विद्यार्थी धनु राशि के हैं, प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उनको जनवरी फरवरी में सफलता तो प्राप्त होगी। जनवरी, मई और जून का महीना विशेष सफलता देने वाला होगा विद्यार्थियों के लिए। तो मेहनत कीजिए, मेहनत से सफलता है। परीक्षा के परिणाम भी आपके पक्ष में आएंगे। और उच्च शिक्षा में अगर आप ग्रहण करना चाहते हैं तो साल की शुरुआत खासकर फरवरी, अप्रैल, अगस्त का महीना बहुत उत्तम रहेगा। कहीं आप एग्जाम, एडमिशन वगैरह लेना चाहते हैं तो। तो पढ़ाई के लिए अगर घर से दूर जाना चाहते हैं, विदेश जाना चाहते हैं, तब जून जुलाई का महीना अच्छा है। धन की बात करें तो देखिए आपके लिए जो जनवरी से जून तक का समय है ना, ये ज़्यादा अच्छा रहेगा धन के मामलों में। धन आएगा भी और बचा भी लेंगे। लेकिन देवगुरु बृहस्पति चूँकि तीस अप्रैल तक पाँचवें घर में है और ग्यारहवें घर, पहले घर और भाग्य स्थान पर उनकी दृष्टि है, तो आर्थिक परेशानियां देवगुरु कम कर रहे हैं। सही निर्णय लेकर सही तरीके से धन कमाएंगे और आगे बढ़ेंगे। लेकिन जैसे ही छठे भाव में जाएंगे तब खर्चे बढ़ेंगे और शनिदेव की दृष्टि भी पंचम, नवम, द्वादश भाव पर है, तो खर्चों पर कंट्रोल करिएगा, नहीं तो जितना कमाएंगे खर्च ही हो जाएंगे। पारिवारिक जीवन थोड़ा कमजोर है शुरुआत में, क्योंकि शनिदेव तीसरे घर में है। हालांकि चतुर्थ भाव में राहु, दसम भाव में केतु भी हैं। हल्की फुल्की उतार चढ़ाव है। और फरवरी का महीना, फरवरी और जो मार्च का महीना है, छोटे मोटे उतार चढ़ाव को छोड़ दें तो बाकी समय अच्छा है। लेकिन शब्दों पर जरा गौर कीजिएगा, कड़वाहट मत रखिएगा, नहीं तो बेवजह टकराव होगी रिश्तों में और फिर इन चीज़ों से बाहर नहीं निकल पाएंगे। अब देखिए तेईस अप्रैल से एक जून का जो वक्त होगा, मंगल चौथे घर में रहेंगे जहां राहु पहले से हैं, तो मंगल और राहु थोड़ा घर परिवार में दोनों मिलकर तनाव को बढ़ाएंगे। खासकर माँ के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखिएगा और धीरे धीरे स्थितियां सुधरेगी, लेकिन डॉक्टर के संपर्क में रहिएगा। पारिवारिक संपत्ति, प्रॉपर्टी को लेकर थोड़े बहुत विवाद हो सकते हैं, धैर्य रखने की आवश्यकता है।
अब अगर हम बच्चों की बात करें, संतान की, तो बृहस्पति पंचम भाव संतान भाव में है। जो लोग निःसंतान हैं, अप्रैल तक वक्त बहुत अच्छा है, संतान प्राप्ति के योग प्रबल रूप से बने हुए हैं। हालांकि शनिदेव की दृष्टि है पंचम पर, लेकिन फिर भी संतान सुख प्राप्त होगा। और 1 जून से 12 जुलाई तक आपके लिए बच्चों का सपोर्ट आपको मिलेगा। बच्चे अपने क्षेत्र में तरक्की करेंगे और खासकर अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये 3 महीना ऐसा है जब बच्चों का थोड़ा ख्याल रखिएगा, चोट चपेट से उनको बचाइएगा। अगर आप विवाहित हैं तो साल की शुरुआत थोड़ा कमज़ोर है क्योंकि सूर्य आपकी पहले घर में है, उनकी दृष्टि सातवें घर पर है, यानी लग्न में बैठकर विवाह स्थान को देखेंगे तो थोड़ा तनाव बढ़ेगा। हो सकता है आपके अंदर क्रोध बढ़े, गुस्सा बढ़े, जिसके कारण रिश्ते खराब हो, छोटी-छोटी बातों पर झगड़े हो जाए। हालांकि इसके बाद मंगल सूर्य आपके धन भाव में आएंगे, तब मार्च तक का जो वक्त है थोड़ा तनावपूर्ण है, इसके बाद चीज़ें बढ़िया हो जाएगी और जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा। अब देखिए, शुक्र का प्रभाव सातवें घर में रहने के कारण थोड़ा तनाव कमेगा और जून जुलाई का जो वक्त है, इन 2 महीनों में फिर अपने रिश्तों को थोड़ा समझना होगा, समय देना होगा। जो व्यवसायी भाई हैं, अप्रैल, अगस्त, नवंबर, दिसंबर, ये 4 महीना थोड़ी चुनौतियां लेकर आया है, लेकिन बाकी का समय व्यापार में समृद्धि बढ़ेगी, धन आएगा, नौकरी में सफलता मिलेगी और साथ ही ज़बरदस्त लाभ होगा। 1 जुलाई को किसी खास व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है, तैयार रहें। हालांकि साल के मध्य में व्यवसायियों के लिए बढ़िया है। संपत्ति प्रॉपर्टी के मामलों में वर्ष की शुरुआत में कोई भी प्रॉपर्टी मत लीजिएगा, लेकिन फरवरी, मार्च, अप्रैल ये 3 महीना अच्छा है, इस समय आप संपत्ति ले सकते हैं और फरवरी से अप्रैल तक का वक्त ज़्यादा अच्छा है। राहु पूरे वर्ष आपके चौथे घर में है। अगर आप वाहन लेना चाहते हैं तो आप मई में ले सकते हैं। अगर पहले से आपके पास वाहन है तो एक और मौका मिलेगा अगस्त सितंबर के महीने में, यानी इस महीने 2 महीने में वाहन की प्राप्ति के प्रबल संभावना बनेगी और प्रॉपर्टी के भी योग चूँकि बने हुए हैं। धन आपका बैंक बैलेंस की बात करें तो देखिए, वर्ष का जो शुरुआत है आपके लिए बढ़िया है, कमाई खूब होगा और कोई नया कार्य भी कर सकते हैं। हालांकि निवेश के लिए अनुकूल रहेगा अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, ये 5 महीना, लेकिन 20 अक्टूबर से दिसंबर के अंत तक सावधान रहें, किसी को उधार ना दें। धन्यवाद।